के दाम अगले 15 से 20 दिनों में गिरने शुरू हो जाएँगे। दाल एसोसिएशन ने वित्त मंत्री अरुण जेटली से मिलकर भरोसा दिया है कि बाजार में जल्दी ही सप्लाई बढ़ने शुरू हो जाएगी। एसोसिएशन ने रोजाना एक लाख किलो दाल एक सौ रुपए किलो के भाव सरकारी एजेंसियों को देने का भरोसा भी दिया है।
आईपीजीए की तरफ से हमने सरकार को ये आश्वासन दिया है कि जब तक ये दाम स्टेबलाइज नहीं होते हैं, हम रोजाना एक लाख किलो तुअर की दाल एक सौ पैंतीस रुपया किलो में सरकार की किसी भी एजेंसी, सरकार जिसको नॉमिनेट करेगी, हम उसको देंगे।
दाम कम होने की और भी वजहें हैं। दिसंबर के बाद दाल की नई फसल आनी शुरू हो जाएगी। सब्जियों की नई सप्लाई आने से भी दालों के दाम पर असर देखा गया है। अगले छह माह में निजी कंपनियाँ 25 लाख टन दाल देश में आयात करेंगी। खबरें हैं कि ये आयात 70 से 80 रुपए प्रति किलो की दर से किया जा रहा है, लिहाजा दाम टूट सकते हैं। राज्यों में दालों की जमाखोरी रोकने के लिए छापेमारी के बाद भी दाम कम होने के आसार हैं।
धीरे धीरे हम देख रहे हैं पंद्रह दिन बीस दिन के बाद में इसके प्राइसेस कम होने लग जाएँगे। फिर हमारे यहाँ फ्रेश वेजिटेबल्स की जो सब्जियों की है वो भी इस समय उत्पादन शुरू हो जाता है, काफ़ी उत्पादन शुरू होता है, तो उसके भी दाम कम हो जाएँगे। तो मैं देख रहा हूँ कि धीरे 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 दिवाली के बाद में दाम इसके कम होने शुरू हो जाएँगे।
देश में 170 लाख टन दाल का उत्पादन होता है, जबकि खपत 230 लाख टन की है और 60 लाख टन सालाना आयात किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी उत्पादन कम होने से दाल के दाम बढ़े हैं। Ajay Mishra, DD news, Delhi.